बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में ऐसे बहुत से अक्टर्स मौजूद हैं जिन्होंने अपनी बहतरी इन एक्टिंग से लाखों दिलों पर राज किया है। इन्ही एक्टर्स में से एक हैं विजैराज जिन्होंने परदे पर लीड रोल तो निभाया नहीं लेकिन उनकी एक्टिंग के लाखों लो गायल है। विजेराज का राम भले ही बहुत कम लोग जानते हूं लेकिन फिल्म रन में उनकी कॉमेडी ने दर्शकों को लोट पोट होने पर मजबूर कर दिया था। विजेराज के एक्टिंग करियर को 15 साल से भी लंबा वक्त गुजर चुका है। इस दोरान उन्होंने रान, वेलकम, भुपाल एक्सप्रेस, बॉम्बे टुगोवा, धमाल और दीवाने हुए पागल समेट कई फिल्मों में काम किया। विजेराज अपनी कॉमेडी और बहतरीन एक्टिंग से बोरिंग फिल्म में भी जान फूगने का काम करते हैं। इसलिए तो फिल्म के फ्लॉप हो जाने के बावजूद भी उनका किड़ार दर्शकों को याद रहता है। विजेराज ने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखने से पहले 10 साल तक थियेटर में काम किया था जिसके बाद वो फिल्मी करियर बनाने मुंबई आ गए। इसके बाद विजेराज को फिल्मों में साइड और कॉमेडी रोल मिलने लगे जिनके चलते वो दर्शकों के बीच काफी जादा मशूर हो गए। बीचते वक्त के साथ विजेराज ने अपने एक्टिंग स्किल्स पर काम किया जिसकी बदालत वो कॉमेडी के साथ अपनी आवाज के जरीए कई फिल्मों को नरेट करने लगे इतना ही नहीं विजेराज की आवाज कई एड्स में भी सुनी जा सकती है जो दर्शकों को काफ करते हुए भी नजर आते हैं उन्हें आखरी बार फिल्म शेरनी और लूट केस में एक्टिंग करते हुए देखा गया था विजेराज इंडस्री में बने रहने के लिए लगातार अलग-अलग रोल्स निभाते रहते हैं जिससे उनके फैंस की संख्या में इजाफा हो रहा है